हेलो एवरीवन, आज हम लोग करेंगे Lesson 19 दोहावली के प्रश्न उत्तर और back exercise. इस दोहावली की एक्सप्लेनेशन के लिए आप हमारा दूसरा वीडियो जरूर देखिए। नंबर वन, अभ्यास। नीचे गुरुमुखी और देवनागरी लिपि में दिए गए शब्दों को पढ़ें और हिंदी शब्दों को लिखने का अभ्यास करें। बानी बानी, विद्या विद्या, पंखा पंखा, पोथी पोथी, पंडित पंडित, कुटी कुटी। अब हम करेंगे नंबर टू, इन प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखें। क्वेश्चन नंबर वन, हमें कैसी बानी बोलनी चाहिए? आंसर, हमें मीठी बानी बोलनी चाहिए जिसमें अभिमान ना हो। क्वेश्चन नंबर टू, आज का काम कल पर क्यों नहीं टालना चाहिए? आंसर, आज का काम कल पर इसलिए नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि पल भर में प्रलय हो सकती है, पल भर में कोई विपत्ति आ सकती है, मृत्यु भी हो सकती है। क्वेश्चन नंबर थ्री, विद्या कैसे प्राप्त की जा सकती है? आंसर, विद्या परिश्रम करके प्राप्त की जा सकती है। क्वेश्चन नंबर फोर, पोथी पढ़कर भी लोग विद्वान क्यों नहीं बन पाते? आंसर, पोथी पढ़कर लोगों को सच्चा ज्ञान प्राप्त नहीं होता, ईश्वर प्रेम के अभाव में वह विद्वान नहीं बन पाते। क्वेश्चन नंबर फाइव, हमें किस प्रकार के वचन बोलने चाहिए? आंसर, हमें वचन बोलने से पहले अच्छे से सोच लेना चाहिए, उस बाद उसके बाद ही बोलना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कवि ने निंदक को अपने समीप रखने के लिए क्यों कहा है? आंसर, कवि ने निंदक को अपने समीप रखने के लिए इसलिए कहा है क्योंकि निंदक हमें हमारे अवगुणों से अवगत कराता है अवगत कराता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, दूसरों में बुराई क्यों नहीं ढूंढनी चाहिए? आंसर, दूसरों में बुराई इसलिए नहीं ढूंढनी चाहिए क्योंकि सबसे अधिक बुराई हमारे अंदर ही छिपी होती है, पहले हमें उसे समाप्त करना होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, कवि ने संयम बरतने के लिए क्यों कहा है? आंसर, कवि ने संयम बरतने के लिए इसलिए कहा है क्योंकि संयम से प्राप्त होने वाली चीज़ लाभदायक होती है। अब हम करेंगे नंबर थ्री, इन प्रश्नों के उत्तर चार या पांच वाक्यों में लिखें।
नंबर वन, पठित दोहों में से तुम्हें सबसे अच्छा दोहा कौन सा लगा, क्यों? आंसर, इस दोहावली में कबीर का यह दोहा बड़ा हुआ अति दूर मुझे सबसे अच्छा लगता है क्योंकि इसमें एक बड़े इंसान, ऊँचे इंसान का स्पष्ट लक्षण बताया गया है। बड़ा या इंसान महान वही हो सकता है जो दूसरों की भलाई करता है। आज के युग में हर कोई अपने को अच्छा कहता है, परंतु उसके कहने से क्या होता है, वह लोगों का कितना भला करता है, यह देखने वाली बात है। नंबर टू, इन दोहों में से आपने जो सीखा उसे अपने शब्दों में लिखें। कबीर के इन दोहों से हमने यह सीखा है कि हमें कभी भी अभिमान नहीं करना चाहिए। बिना प्रेम का पाठ पढ़े हमारी विद्या किसी काम की नहीं है। तब तक हम ईश्वर को हासिल नहीं कर सकते। हमें हर काम समय पर करना चाहिए। आज का काम हमें कल पर नहीं छोड़ना चाहिए। हमें अपनी वाणी मीठी रखनी चाहिए तथा सब कुछ हमें माप तोल कर बोलना चाहिए। मेहनत से ही हम विद्या रूपी धन हासिल कर सकते हैं तथा हमें हमेशा दूसरों के काम आना चाहिए। अब हम करेंगे नंबर फोर, इन शब्दों के हिंदी रूप लिखें। शीतल, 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 नियरे निकट, परलय प्रलय, निर्मल निर्मल, पौन पवन यानी हवा, सुभाए स्वभाव, आखर अक्षर, चूप चुप यानी शांत रहना, मौन रहना। अब हम करेंगे नंबर फाइव, इन शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखें। विद्या, शिक्षा, ज्ञान, पढ़ाई, उद्यम, मेहनत, परिश्रम, श्रम, पोथी, पुस्तक, किताब या ग्रंथ, पंथी, राही, यात्री, मुसाफिर यानी कि ट्रैवलर। तो ये थे आपके लेसन 19 के प्रश्न उत्तर। बच्चों, इस पोएम की एक्सप्लेनेशन के लिए आप हमारा दूसरा वीडियो जरूर देखिएगा। Thank you very much everyone.